Class nine से Exercise 2.2 आज हम पढ़ेंगे। उसमें पहला क्वेश्चन है, find the value of the polynomial five x minus four x x square plus three at x equal to zero, x equal to minus one, x equal to two. मतलब ये है कि इसमें polynomials का वैल्यू निकालना है, लेकिन x का वैल्यू क्या पुट करेंगे हम, जीरो। तो आइए सबसे पहले हम x का वैल्यू जीरो पुट करके polynomials का वैल्यू निकालते हैं। फाइव x का वैल्यू क्या है, जीरो है, और माइनस फोर एक्स का वैल्यू जीरो का स्क्वायर प्लस थ्री। सॉल्व करते हैं, five into zero zero minus four, पहले जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो का स्क्वायर जीरो और zero into four zero plus three, यानी कि थ्री आंसर हो जाएगा। ये सॉल्व हो गया। दूसरा देखते हैं, दूसरा x equal to minus one रखना है, तो five minus one minus four minus one का स्क्वायर प्लस थ्री, मल्टीप्लाई करेंगे फाइव इंटू माइनस वन तो माइनस फाइव, यहाँ माइनस माइनस प्लस फोर, यानी कि देखो यहाँ सबसे पहले हम क्या करेंगे, माइनस वन का स्क्वायर कर लेंगे, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, क्योंकि जब भी स्क्वायर करते हैं तो माइनस किसमें चेंज, चेंज हो जाएगा, प्लस में। तो यहाँ पे जब प्लस हो गया तो प्लस माइनस यहाँ फोर के पहले माइनस हो जाएगा, फोर के पहले हम माइनस लेंगे, यहाँ माइनस होगा, प्लस थ्री। अब क्या करेंगे, माइनस फाइव माइनस फोर दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस नाइन हो जाएगा, माइनस नाइन प्लस थ्री यानी minus six, minus six answer हो जाएगा। टू नंबर का माइनस सिक्स आएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड यानी फर्स्ट का ही थर्ड देखते हैं। अब x का वैल्यू टू पुट करना है तो five five into two minus four, two का स्क्वायर प्लस थ्री। सॉल्व करते हैं, five into two ten minus two का स्क्वायर तो four, four into four sixteen plus three, plus plus को जोड़ देंगे यानी माइनस सिक्सटीन प्लस ये माइनस सिक्सटीन यहीं पे हो जाएगा और टेन और थ्री क्या हो जाएगा थर्टीन, यानी कि माइनस थ्री आंसर होगा। यानी कि फर्स्ट का थर्ड का कितना होगा, माइनस थ्री।
क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Question number two, find P zero, P one, P two for each of the following polynomials. इस क्वेश्चन में ये है कि p का वैल्यू जीरो लेना है, यानी कि इसमें जो भी polynomials दिया है वहां पे एक बार जीरो लेना है, फिर एक बार वन लेना है, फिर एक बार टू लेना है, तब वैल्यू निकालना है। तो इसमें हम फर्स्ट नंबर देखते हैं, y का स्क्वायर है, क्वेश्चन है y का square minus y plus one. यहाँ पे एक बार हम जीरो लेंगे तो जीरो का square minus zero plus one, solve करेंगे जीरो का स्क्वायर जीरो और एक जीरो जीरो माइनस होगा जीरो, तो क्या बचेगा वन। अब एक बार इसी क्वेश्चन में हम क्या लेंगे, वन लेंगे, तो y का स्क्वायर यानी वन का square minus one plus one, ये कट जाएगा, माइनस प्लस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा। अब हम इसी क्वेश्चन में एक बार टू लेंगे, टू लेंगे इसी क्वेश्चन में, तो हम y का स्क्वायर यानी टू का square minus two plus one, two का square four minus two plus one. अब यहाँ पे क्या होगा, फोर और वन प्लस प्लस है तो जुड़ेगा five, five minus two three, यानी इसका कितना आंसर आ जाएगा थ्री। टू का फर्स्ट हो गया। ऐसे ही एक बार जीरो रखेंगे, वन रखेंगे, टू रखेंगे और हम polynomials का वैल्यू निकाल लेंगे। अब इसमें आप टू नंबर कर सकते हैं, टू नंबर आप कर सकते हैं, ट्राई करिएगा, नहीं अगर बनता है तो फिर मेरे से कंसल्ट करके आप पूछ सकते हैं। थर्ड नंबर भी हो जाएगा, ये भी आसान है। एक्स के जगह पे जीरो रखेंगे तो जीरो का क्यू जीरो, तो जीरो ही हो जाएगा, वन का क्यू तो वन और टू का क्यू तो eight. Four number, four number भी आसान है, एक बार माइनस में एक बार प्लस में है, तो फार्मूला क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब एक्स का वैल्यू एक बार हम क्या लेंगे, जीरो लेंगे, तो जीरो का square minus one minus one ही होगा, क्योंकि जीरो का स्क्वायर जीरो और माइनस वन तो माइनस वन आंसर आ जाएगा। एक बार हम वन लेंगे तो वन का स्क्वायर माइनस वन यानी जीरो होगा। फिर एक बार हम टू लेंगे तो टू का स्क्वायर माइनस वन तो फोर माइनस वन यानी कि थ्री होगा, ऐसे ही बनेगा। तो टू का कंप्लीट हो गया। टू नंबर का टू नंबर आप लोग खुद से प्रैक्टिस करिएगा, नहीं बने तो मेरे से कंसल्ट करके आप पूछ सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। Question number third, verify whether the following are zero of the polynomial indicate against them. यानी कि इसमें वेरीफाई करना है कि जो x का वैल्यू दिया है, जो x का वैल्यू दिया है, क्या वह पोलिनोमियल का सही आंसर है, यानी जो x का आंसर आया है क्या इस पोलिनोमियल का है या नहीं। यानी जीरो मतलब उसका आंसर, x का जो आंसर आया है क्या इसी पोलिनोमियल का है, यही वेरीफाई करना है। तो आइए देखते हैं, सॉल्व करते हैं। Three x plus one x equal to minus one by three, यानी कि वहां पे हम वैल्यू रख देंगे, x के जगह पे माइनस वन बाई थ्री रखिए और सॉल्व करिए। Minus one plus one zero, अगर जीरो आ जाता है तो यस, x का जो वैल्यू दिया है वह सही है, जीरो नहीं आता है तो नो, यानी कि वो गलत है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Five x minus pi, five x का वैल्यू पुट करिए, four by five, four by five minus pi, multiply करेंगे twenty by five minus pi, यह जीरो नहीं है तो यह नो हो जाएगा, दो नंबर में नो होगा। थ्री का three number x square minus one है, तो एक बार x का वैल्यू वन रखेंगे, एक बार माइनस वन रखेंगे, तो यानी कि x square x square minus one, तो इसमें एक बार हम क्या रखेंगे, माइनस वन का स्क्वायर, एक बार माइनस वन ले लेते हैं, माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस और माइनस, तो क्या हो जाएगा जीरो, यानी इसके लिए तो यस है। माइनस वन के लिए क्या है, यस है। अब एक बार वन रखते हैं तो वन का स्क्वायर माइनस वन, तो ये भी वन का square one minus one zero, यानी यह दोनों के लिए क्या है, उसका वैल्यू सही है, यानी कि उसका वैल्यू जो आया है वह सही है इस polynomials के लिए। थ्री का थ्री भी कंप्लीट हो गया। थ्री का फोर आप उसी तरह वैल्यू रख के बना सकते हैं। अब इसमें मैं थ्री का सिक्स, सिक्स मैं बनाता हूँ, आप इसको बनाइएगा। थ्री का फोर बनाइएगा, होमवर्क में रखिए इसको। सिक्स मैं बनाता हूँ। एक्स की जगह पे माइनस एम बाई एल रखेंगे, एल Into minus m by l plus m, L से एल कैंसिल हो जाएगा, माइनस एम और प्लस एम, यानी minus m plus m zero, यानी ये भी यस है, ये भी सही है। सेवन नंबर, सेवन नंबर भी बता देता हूँ मैं। सेवन नंबर यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना है, यानी कि एक बार x का value minus one by root three लेंगे, एक बार टू बाई रूट थ्री लेंगे। तो सबसे पहले minus one by root three का हम देखते हैं, तो three minus one by root three का स्क्वायर माइनस वन सॉल्व करते हैं। थ्री माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर अगर होगा तो नॉर्मल थ्री हो जाएगा। थ्री से three cancel, one minus one zero, यानी यह है, इसका यस है। Minus one by root three x का वैल्यू इस पोलिनोमियल के लिए सही है। एक बार टू बाई रूट थ्री देख लेते हैं, टू बाई रूट थ्री यानी three two by root three का स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ स्क्वायर थ्री, टू का स्क्वायर फोर, फिर से देखते हैं थ्री टू का square two by root three का square square minus one one, three two का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। थ्री से three cancel, four minus one क्या होगा, थ्री हो जाएगा, तो इसके लिए नो होगा क्योंकि यहाँ पे जीरो नहीं आया, तो इसके लिए नो हो जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का एट नंबर है, ये भी आप लोग बना सकते हैं लेकिन मैं बता देता हूँ। टू एक्स का वैल्यू वन बाई टू रखते हैं प्लस वन, टू से टू कैंसिल, वन प्लस वन कितना होगा, टू होगा, तो ये भी नो होगा। क्यों होगा, क्योंकि जीरो नहीं आ रहा, अगर जीरो आ जाता तब यस हो जाता, यानी जो एक्स का आंसर है वह सही है इस पोलिनोमियल के लिए। लेकिन यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या आ गया है, वन बाई टू आया है, और सॉल्व करने पे वैल्यू पुट करने पे इस पोलिनोमियल का टोटल वैल्यू क्या आ रहा है, टू आ रहा है। अगर जीरो आता तब यस होता, लेकिन यहाँ पे टू आ रहा है, जीरो नहीं आ रहा है, तो नो होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है फोर नंबर। फोर नंबर में पूछ रहा है find the zero of polynomial in each of the following cases. इसमें जीरो निकालना है, यानी जो भी polynomials दिया है उसका जीरो, यानी x का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे आसान तरीका है x plus five equal to में जीरो ले लेंगे, तो x equal to five इधर प्लस में है तो अगर राइट साइड लेके जाते हैं तो माइनस फाइव हो जाएगा, यही आंसर हो जाएगा। ये आसान है। दूसरा आप कर सकते हैं, करिए, और नहीं आता है तो मेरे से आप पूछिए। तीसरा भी कर सकते हैं, फोर का फोर भी हो जाएगा, ये बताता हूँ। Five number, three x equal to zero, तो x equal to zero by three, यानी जीरो बाई थ्री तो जीरो हो जाएगा, ये भी हो गया। फोर का सिक्स, फोर का सिक्स बताता हूँ। फोर का सिक्स क्या है, ए एक्स, सिर्फ a x equal to zero ले लेंगे, a x equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, x equal to zero by a लिख सकते हैं, जीरो बाई ए यानी कि जीरो, इसका आंसर जीरो होगा। यहाँ कंडीशन दिया है कि जो ए का वैल्यू है, जो यहाँ ए है इसमें, वह कांस्टेंट नंबर है, उसका वैल्यू जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। यानी मतलब यह है कि यहाँ जीरो रहेगा तो पूरा पोलिनोमियल ही खत्म हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, तो इसीलिए इसका वैल्यू वन टू कुछ भी हो सकता है, लेकिन जीरो नहीं होगा। अब फोर का सेवन देखते हैं। फोर का सेवन, इसमें पूछा जा रहा है सी एक्स प्लस डी, तो इसमें एक्स का वैल्यू क्या होगा। सी और डी क्या है, रियल नंबर है, यानी रियल नंबर मतलब कुछ भी हो सकता है, रूट में हो सकता है या वन टू थ्री फोर या कुछ भी हो सकता है, लेकिन जीरो नहीं होगा। जीरो, अ, ले लेंगे तो इसका पोलिनोमियल ही खत्म हो जाएगा। रियल नंबर सी और डी होगा, कुछ भी होगा उसका वैल्यू वन टू थ्री फोर कुछ भी, एनीथिंग। आइए देखते हैं, C x plus C x plus D equal to zero, तो इसमें हम एक्स इक्वल टू निकालेंगे, तो पहले डी को उधर भेजेंगे तो माइनस डी और सी नीचे चला आएगा, सी क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, यानी कि माइनस डी बाई सी, यही आंसर होगा। एक्स का वैल्यू क्या आएगा, minus d by c. Exercise complete हो गया। आप लोग, अ, मैं जितना क्वेश्चन इसमें बोला हूँ कि वो आप लोग खुद से करिए, उसको आप खुद से करिएगा। अगर नहीं बनता है तो मेरे से कंसल्ट करके आप पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।